हेलो एवरीवन, दोस्तों आप सभी का स्वागत है आज के हमारे इस सेशन में। और NCERT का जो अगला ये लेक्चर है जिसमें हम पढ़ेंगे सोशल जस्टिस के बारे में। तो सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय, इससे पहले हमने इक्वालिटी के बारे में पढ़ा, इससे पहले हमने फ्रीडम के बारे में पढ़ा, और वहाँ पर एक बात तो हमने अच्छे से जान ली है कि हम जो बात कर रहे हैं किसी भी एस्पेक्ट की, जिससे कि जिसको कि हम पॉलिटिकल थ्योरी बोलते हैं, या फिर भाई ये ऐसी जो कुछ सिद्धांत हैं जिनसे आप जो है सामाजिक तौर पे जो है इस दुनिया को चला रहे हो। तो जब भी हम सारे के सारे सिद्धांतों की बात करें तो इनको हम तीन ऑर्डर्स में जो है वो बांट देते हैं, जिसका जिक्र मैंने लास्ट क्लास में भी किया था। तो ये जो तीनों जिक्र हैं, जो तीनों जो अलग एस्पेक्ट हैं, जैसे जिसमें हम सोशल एस्पेक्ट की बात कर लेते हैं, पॉलिटिकल एस्पेक्ट की बात कर लेते हैं और इकोनॉमिक एस्पेक्ट की बात करते हैं। तो दोस्तों वैसे ही अब इस चैप्टर में जो है हमें कुछ और एंगल भी देखने को मिलेंगे। जैसे कि जब मैं जस्टिस की बात करता हूँ, सामाजिक न्याय, सोशल जस्टिस की बात करता हूँ, तो ये भी बड़ा ज़रूरी है कि भाई उस सोसाइटी में, भाई जहाँ पर हम बात कर रहे हैं उस उस सोसाइटी में जो है न्याय की परिभाषा क्या है। न्याय की परिभाषा का मतलब जो है वो दोस्तों ये है, क्योंकि हम देखते हैं कि भाई इवन अगर हम पूरी दुनिया को छोड़ दें, भारत में ही हमारी जो 5000 साल की जो सभ्यता है, 5000 साल पुरानी सभ्यता जो कि हम हड़प्पा से शुरू करते हैं, तो अलग-अलग टाइम पीरियड में हम अलग-अलग तरह का न्याय देखने को मिलता है। जैसे कि भाई जो हमारा वैदिक पीरियड था या उसके बाद का एक लंबे समय तक समय था, तो वहाँ पर जो वर्ण सिस्टम है, वैदिक सिस्टम काफ़ी हावी रहा। तो हम बोलते हैं कि भाई धर्म या धर्म के सिद्धांतों पर ही जो न्याय जो है वो किया जाता था। लेकिन आज ऐसा नहीं है। 1950 में भारत में संविधान लागू हो चुका है, जहां पर वर्ण नाम का कोई भी जो शब्द है हमें देखने को नहीं मिलता। हम ऑलरेडी बोल चुके हैं आर्टिकल 14 में इक्वालिटी बिफोर लॉ, आर्टिकल 15 में कि कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं होगी, 16 में भी इक्वल अपॉर्चुनिटीज होगी, 17 में हमने कहा है कि भाई अनटचेबिलिटी बिल्कुल भी नहीं होगी, 18 में हमने टाइटल्स को भी खत्म कर दिया है इवन। तो यहाँ पर जो हम बात कर रहे हैं कि ये जो है कहीं किसी समय पर हमने सामाजिक धर्म के नाम पर जो है वो न्याय व्यवस्था की स्थापना की, और आज जो है हमारी जो स्थापना है वो हमारी संविधान के स्तर पर है। लेकिन दुनिया में हर कहीं ऐसा तो नहीं है। और दुनिया में आज ज़्यादातर कंट्री चाहे हमें डेमोक्रेटिक देखने को मिलते हैं, संवैधानिक देखने को मिलते हैं, लेकिन बहुत सारे कंट्रीज हैं जहाँ पर भाई धर्म एक विशेष का जो लॉ है वो जो है वहाँ पर हावी है, और <clears throat> और उसी के मुताबिक वहाँ पर न्याय व्यवस्था जो है वो चलती है।
इवन हमारे मिडिएवल टाइम पीरियड में भी जो है अलग-अलग राजाओं के जो सिद्धांत थे उनके मुताबिक ही उन्होंने न्याय व्यवस्था रखी। मैं ऐसा नहीं कहूँगा कि भाई सभी ने जो है धर्म विशेष को ही ऊपर रखकर जो है न्याय व्यवस्था की प्रणाली की, लेकिन हम देखते हैं कि कुछ राजा ऐसे थे भी और कुछ नहीं भी थे। अकबर ने, अगर मैं इकोनॉमिक जस्टिस की बात करूं, जजिया खत्म किया, लेकिन औरंगजेब ने खत्म भी कर दिया, जजिया को दोबारा से लागू कर दिया था। अब बहुत सारे इतिहासकार ये मानते हैं कि औरंगजेब ने जजिया भाई स्पिरिचुअल एंगल की बजाय उनका एक इकोनॉमिकल एंगल भी था, क्योंकि मुगलिया सल्तनत उस समय पर इकोनॉमिक जो है वो डेफिशिट से गुजर रही थी और इसे ज़रूरी था क्योंकि बहुत बड़ी संख्या भारत में जो है वो हिंदुओं की थी और उन पर टैक्स लगेगा तभी जो मुगलिया सल्तनत है उसके जो धन जो के जो जो कमरे हैं या आप कह लीजिए जो उसका जो खजाना है वो भरेगा। तो वो उसका एक इकोनॉमिक फैसला भी कुछ इतिहासकार बोलते हैं, ना कि स्पिरिचुअल फैसला, जो कि अकबर ने इस बिना पे किया था कि भाई हमें यहाँ पर इक्वलिटी लेके आनी है, सभी लोगों को जो है फ्रीडम प्रोवाइड करनी है, और इस बिना पे उन्होंने जजिया को ख़त्म ही कर दिया था। लेकिन हम देखते हैं चाहे वो दाहिर ने दोस्तों सातवीं आठवीं शताब्दी में जो है मोहम्मद बिन कासिम ने उसे लगाया था सिंध में, और बाद में फिर हम देखते हैं किसी टाइम ख़त्म हुआ, किसी टाइम लगा, तो इसका एक सिलसिला जो है लंबा चलता रहा। तो ये जो सोशल जस्टिस है, सबसे पहले हम ये देख लें कि भाई जस्टिस होता क्या है। All cultures and tradition have grappled with questions of justice, although may have interpreted the concept in different ways. भाई सभी तरह के समाजों में, सभी तरह के कल्चर में इसका जिक्र होता है, इसका इंपॉर्टेंस है। अब इसको हम अलग-अलग डिफरेंट वे से जो है हमें इंटरप्रेट करना है। अब जैसे भारत के अगर इतिहास की बात करें, एंशिएंट इंडियन सोसाइटी में जस्टिस जो है धर्म से जुड़ा हुआ था, एंड मेंटेन धर्म और a just a social order was considered to be a primary duty of kings. तो दोस्तों जो है धर्म के नाम पर आपको न्याय व्यवस्था जो है वो लेकर आनी है, और यही राजा का जो है मुख्य तौर पे जो है वो काम हुआ करता था। लेकिन चाइना में हम बात करें, कन्फ्यूशियस, जो कन्फ्यूशियस एक बड़ा फे, फेमस जो है फिलोसफर रहा है, उसने दोस्तों किंग्स के साथ आर्ग्यू आर्ग्यू किए, argue that kings should maintain justice by punishing wrong doers and rewarding the virtuous. तो भाई जो उसने कहा कि उसकी जो फिलॉसफी थी कन्फ्यूशियस की, कि भाई कहीं ना कहीं राजाओं को जो गलत लोग हैं, चाहे वो किसी भी समाज से हों, किसी भी धर्म से हों, किसी भी सोसाइटी से हों, उनको जो है सजा देकर ही जो है न्याय व्यवस्था को स्थापित करना चाहिए। In fourth century BC Athens, Plato, Plato भी एक बड़ा वेस्ट का फिलोसफर रहा है, discussed issue of justice in his book the Republic. अब जब हम पढ़ते हैं ना, हम अपनी जो ये दोस्तों NCERTs और कई सारी किताबों का और कई सारे फिलोसफर्स का जिक्र आता है, तो आप ध्यान रखें कि भाई वो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है। इससे पहले हम कितनी ही किताबें पढ़ चुके हैं पिछले कुछ चैप्टर्स में, जैसे कि हमने आ, आ, कई किताबों का जो जिक्र किया, जैसे कि दास कैपिटल का जिक्र किया कहीं मैंने, कहीं मैंने वेल्थ ऑफ नेशन का भी जिक्र किया, कहीं मैंने लॉन्ग वॉक टू फ्रीडम का भी जिक्र किया दोस्तों, कहीं मैंने आइडिया ऑफ जस्टिस का भी जिक्र किया, और अभी ये जो किताब का जिक्र कर रहा हूँ द रिपब्लिक, और ये लिखी किसने थी? प्लेटो द्वारा लिखी गई थी। और through a long dialogue between Socrates and the young friend Glaucon and Adeimantus, Plato examined we should be concerned about justice. Young people ask Socrates, भाई why we should be just? The observe that the people were unjust seemed to be much better off than those who were just. Those who twist rules to serve their interest, avoid paying taxes and were willing to lie, be deceitful and were often more successful than those who were truthful and just. हालांकि भाई यहाँ पर जो जो प्लेटो है और भाई ये जो सोक्रेट्स है, सोक्रेट बात कर रहा है अपने you know साथियों से, कई सारे उसके अन्य जो फॉलोअर्स से कि भाई जो लोग सोसाइटी में सच नहीं बोलते, जो ट्रुथफुल नहीं रहते सोसाइटी के लिए, जो कि अंदर जो है एक द्वेष भावना लेकर चलते हैं, ज़्यादातर देखा है कि वो लोग ज़्यादा कामयाब रहे हैं जो टैक्स पे नहीं करते। If one were smart enough to avoid being caught, then it would seem that being unjust is better than being just. तो भाई कई बार देखते हैं कि भाई लोग पकड़े भी नहीं जाते। You may have heard people expressing similar sentiments even today, और ऐसी फिलोसफीज इवन आज भी हमें देखने को मिलती हैं। Socrates remind these people that everyone were to be unjust. If everyone manipulated rules to suit their own interest, no one could be sure of benefiting from unjust. तो दोस्तों जो लोग हैं, लोग जो है सिर्फ सेल्फ इंटरेस्ट को ही प्राइमरी फोकस जो है वो रखते हैं और वहां पर जो है कोई फर्क नहीं पड़ता किसी के साथ जस्टिस हो रहा है या नहीं हो रहा है। Nobody would be secure and this was likely to harm all of them. लेकिन जब किसी एक व्यक्ति इस तरह की सोच के साथ आगे बढ़ता है तो उससे बहुत एक बड़े तबके को, समाज के एक बहुत बड़े हिस्से को अनजस्टिस मिलता है। जब कोई एक व्यक्ति जस्टिस को फॉलो नहीं करता या फिर भाई जो वो अपनी अपने आप को जो है भाई वो कानून व्यवस्था से बचा लेता है और भाई वो लगातार जो है ऐसे काम करता है जिसमें उसको टैक्स नहीं पे करने, उसको सज़ा नहीं मिलती, तो उससे जो है एक समाज का बड़ा तबका जिसको कि उसके उस, उसको सही न्याय मिलने से या उसके प्रति जो है सही से उसको सज़ा देने से जो एक बड़े तबके को फायदा हो सकता था तो वो नहीं हो पाता। तो ये बड़ा महत्वपूर्ण यहाँ पर जो बात की सोक्रेट ने कि भाई बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमें नहीं पता कि जब एक व्यक्ति जो है गलत छूट जाता है तो या फिर एक व्यक्ति जो है भाई उसको सही व्यवस्था नहीं मिल पाती, न्याय व्यवस्था, तो उसका कैसे कैसे सोसाइटी पर डिफरेंट एस्पेक्ट से जो है असर पड़ता है।
He explained that justice does not only mean doing good to our friends. भाई जस्टिस का सिर्फ ये मतलब नहीं है कि हमें जो है सभी के साथ सही करना है या फिर भाई दुश्मनों को हार्म करना है और परसुइंग और ओन इंटरेस्ट या फिर अपने इंटरेस्ट को जो है भाई उसको ही आ, उसकी तरफ भागना है। Justice involve the wellbeing of all people. तो भाई जस्टिस का मतलब जो है यहाँ पर सिर्फ एक व्यक्ति तक सीमित नहीं है, एक जो है कुछ लोगों तक सीमित नहीं है, ये तो पूरे समाज के प्रति जो है दोस्तों जो है एक सम, एक सामाजिक, एक पूरे समाज को एक सही जो है दिशा में जो जो लेकर चला जाए, एक ऐसा सिद्धांत है। और जस्ट एज ए जो डॉक्टर है, doctor is concerned with the wellbeing of his patients, similarly the ruler of the just government must be concerned with the wellbeing of people. और इसलिए जरूरी है कि जो डॉक्टर जैसे अपने पेशेंट के लिए हर संभव मदद करता है, वैसे ही जो रूलर है, जो राजा है, जो आज के टाइम पीरियड में जो प्राइम मिनिस्टर है, प्रेसिडेंट है, उनको भी जो है भाई पूरी तरह से अपने अपने लोगों के लिए, अपनी प्रजा के लिए जो है वो सही से काम करना होगा और कंसर्न रहना होगा कि भाई न्याय व्यवस्था जो है वो सही से बन पाए। आप देखिए इसी वजह से कई सारे जो एग्जाम्पल्स दिए जाते हैं, बार बार देश में राम राज्य की बात की जाती है। राम राज्य का मतलब ही ये है, या फिर अलग अलग हिस्सों में दोस्तों अलग अलग और भी रूलर्स हैं, जैसे हम पंजाब में लोग महाराजा रंजीत सिंह को याद करते हैं, वहाँ महाराष्ट्र में जो है वो शिवाजी मराठा को याद करते हैं। तो अलग अलग इन लोगों को याद जो है दोस्तों, तो वो इन्हीं सिद्धांतों की वजह से कि उनके टाइम पीरियड में जो न्याय व्यवस्था थी वो सभी के लिए समान थी। ऐसा नहीं था कि कोई ताकतवर जो व्यक्ति है वो जो है ज़्यादा उसको बेनिफिट मिल रहे हैं या जो है भाई उसको नेगलेक्ट किया जा रहा है उसके अपराधों को। तो वो जब हम किसी एग्जाम्पल को सेट करते हैं तो इसी स्तर पर करते हैं कि वहाँ पर एक नज़र से जो है सबको देखा जाता था। यहाँ पर भाई एक अंडरलाइन है, Glaucon to Socrates in the Republic. तो भाई ये एक शब्द है, they say that to do injustice is by nature good to suffer injustice evil, uh, uh, but that uh, evil is greater than good, and the, so when men have both done and suffered injustice, have had experience of both not being able to avoid the other and maintain the other, they think that they better agree among themselves to either. दोस्तों ये जो रिपब्लिक किताब में ग्लोकॉन सोक्रेट को ये बोल रहा है कि भाई अगर जानबूझ के किए जाने वाला जो जो अनजस्टिस है वो ज़्यादा भयंकर है, बजाय कि हम कई बार कई बार हम देखते हैं कि सामाजिक तौर पे या कुदरती तौर पर जो है कई व्यक्तियों के साथ अनजस्टिस हो जाता है। जैसे मान लीजिए किसी का जन्म वहाँ पर हुआ है जहाँ पर रिसोर्सेज नहीं है, ज़मीन उपजाऊ नहीं है, पानी के रिसोर्सेज नहीं है, लेकिन उससे भी ज़्यादा खतरनाक है क्योंकि उस उस तक तो वो फैसिलिटीज़ पहुंचाई जा सकती हैं, लेकिन भाई जब जानबूझकर किसी के साथ जो है न्याय सही से नहीं हो पाता, वो सोसाइटी के लिए, समाज के लिए ज़्यादा जो है हमें खतरनाक देखने को मिलता है।
The idea that justice involve being each person his due continues to be an important part of our present day understanding of justice. भाई आज के टाइम पीरियड में अगर हम देखें, our understanding is what is due to a person has changed from a time of Plato. Our understanding of what is just is closely linked to our understanding of what is due to each person as human being. भाई ये जो जर्मन फिलोसफर है इमैनुअल कांत, अब देखो कई सारे फिलोसफर्स का जिक्र हुआ है अभी, अब ये नए एक हैं इमैनुअल कांत। ह्यूमन बीइंग जो है उनको जो है डिग्निटी जो है रिस्पेक्ट जो है लाइफ को जीने के लिए चाहिए। If all person are granted dignity, then what is due to each of them and they have the opportunity to develop their talent and pursue their chosen goal. तो अगर उनके डिग्निटी मिल पाती है, उनको जो है रिस्पेक्ट मिल पाती है, उनको विश्वास मिल पाता है रूलर से, तो वो अपने जीवन में और बेहतर करने का साहस उनमें भरा जा सकता है, जिससे कि पूरी सोसाइटी, पूरा देश जो है, एक पूरी कम्युनिटी डेवलप हो सकती है। Justice require that we give due and equal consideration to all individuals. तो सभी को बराबर जो है कंसीडर करना जो है ये भी किसी रूलर के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण जो है वो दोस्तों काम है। यहाँ पर वही इसको थोड़ा साइलेंट मोड में भी लगा लें। फिर दोस्तों equal treatment of equal for equals, तो इक्वल ट्रीटमेंट फॉर इक्वल्स, अब जैसे कि मैं भारत के संदर्भ में बात करूं, जब हम रिपब्लिक हुए दोस्तों, जब जो है यहाँ पर कंसेप्ट आया गणतंत्र का, तो उस कंसेप्ट में हमें देखने को मिलता है कि हमने अडल्ट फ्रेंचाइजी का जो है जिक्र किया। अडल्ट फ्रेंचाइजी से मेरा जो भाव है, अडल्ट फ्रेंचाइजी दोस्तों जो है उसका मतलब है कि भाई सभी लोगों को एक उम्र के बैरियर के साथ, एक एज बैरियर के साथ जो है वोट डालने का अधिकार दिया जाएगा। भारत में जब हम जो हमारा इलेक्शन प्रणाली देखते हैं तो वहां पर इवन भारत में ही क्यों, पूरी दुनिया भर में ही तो कुछ लोगों को ही विशेष तौर पे मतदान का अधिकार मिला करता था, चाहे वो समाज में एक पावरफुल पोजीशन रखते थे, चाहे उनके पास पैसा था, उस आधार पर जो है मतदान जो है लोगों से कराया जाता था। लेकिन जैसे ही भारत में और 1950 तक तो कई सारे देशों में लोगों को अधिकार मिल चुके थे, लेकिन हमारा देश दुनिया का ऐसा देश है कि जिस दिन हम रिपब्लिक हुए तो हमने सभी लोगों को जो है वोट डालने का अधिकार दिया जिनकी उम्र 21 साल या 21 साल से ज्यादा हुआ करती थी। और दोस्तों ये अपने आप में बहुत बड़ी बात थी, क्योंकि वेस्टर्न वेस्टर्न कंट्रीज में जहां पर हम कहते हैं कि भाई डेमोक्रेसी का जो है एवोल्यूशन हुआ, अब हम कहते ज़रूर हैं हालांकि भाई डेमोक्रेसी के, लोकतंत्र के लोगों द्वारा चुने जा, जाएंगे राजा, तो इसका जो है एविडेंसेस हमें वैदिक पीरियड में भी मिलते हैं, ऐसा नहीं है कि वहां नहीं मिलते, खासतौर पे अर्ली वैदिक पीरियड में। लेकिन फिर भी माना जाता है कि डेमोक्रेसी का जो शुरुआत है, सबसे पुरानी डेमोक्रेसी हम यूएसए को मानते हैं, फिर वेस्टर्न कंट्रीज में आई। तो वहाँ पर हम देखते हैं कि इवन जो है कई सारे कंट्रीज में डेमोक्रेसी आने के बावजूद भी वहाँ पर जो है ब्लैक लोगों को, निग्रोज को या वुमेन्स को वोट का अधिकार नहीं मिल पाता। इवन न्यूजीलैंड जैसा दोस्तों एक कॉलोनी, ये दुनिया के ऐसा पहला देश था, छोटा सा कंट्री है, कीवी बोल देते हैं दोस्तों वहाँ के लोगों को हम, और यहाँ पर जो है दुनिया में सबसे पहली बार महिलाएं को, महिलाओं को अधिकार दिया गया था वोट जो है वो डालने का। और भारत में तो हमने सबको ही दिया अधिकार 21 साल से ऊपर, हालांकि बाद में 1989 में ये अधिकार जो है 18 प्लस को जो है वो दे दिया गया था। तो equal treatment for equal, although there might be a broad agreement in modern society about the equal importance of all people, one of the principle is the principle of treating equal equally. It is considered that all individual share certain characteristic as a human beings. They deserve, भाई सभी डिजर्व करते हैं इक्वल राइट्स, इक्वल ट्रीटमेंट। और भाई चाहे वो हम जो बात करें सिविल राइट्स की, राइट ऑफ लाइफ की, लिबर्टी की, प्रॉपर्टी की, पॉलिटिकल राइट्स की, पॉलिटिकल राइट जैसे कि राइट टू वोट। यहाँ पर मैं बता दूं दोस्तों, ये जो है भारत में राजनीतिक अधिकार है वोट डालने का। कभी-कभी प्रश्न आ जाता है कि is it a fundamental right? No, it is a it is a political right, it is a legal right. और like the right to vote which enable people, जो कि लोगों को पॉलिटिकल प्रोसेस में अपना रूल रूलर चुनने में जो है दोस्तों वो जो है uh, सक्षम करता है, और जिससे कि भाई समाज का हर व्यक्ति जो है वो अपना रूलर, अपना राजा जो है अपनी मर्जी से चुन सकता है। And certain social rights would include the right to enjoy equal opportunities with equal members of the society. हाँ जी, तो यहाँ पर एक दो एग्जाम्पल बड़ी अच्छी दी हुई है NCERT में, जैसे कि if two persons from different caste perform the same kind of work, अगर भाई दो अलग अलग कास्ट के लोग एक तरह का बिल्कुल सेम काम करते हैं, and it be breaking stones और डिलीवरिंग पिज्जा, चाहे वो पत्थर तोड़ रहे हैं चाहे वो पिज्जा डिलीवर कर रहे हैं, they should receive the same kind of reward. लेकिन एक तरफ देखें, if a person get 100 rupees एक काम के लिए और दूसरा जो है उसको 70 रुपये मिलते हैं, तो दोस्तों यहाँ पर जो है भाई उसका कास्ट का या फिर जेंडर का जो है, हालांकि यहाँ पर जेंडर शब्द जो ये नहीं लिखा और दोस्तों अगली लाइन में ये लिखा हुआ है, क्योंकि हम देखते हैं कि भेदभाव सिर्फ कास्ट तक ही सीमित नहीं है, ये सिर्फ रंग तक ही सीमित नहीं है, ये जेंडर तक भी सीमित है। अब यहाँ पर दोस्तों जब क्योंकि ये एग्जाम्पल ली है तो आप देखें हमारी जो डीपीएसपीज हैं वहां पर भी equal pay for equal work की बात की गई है, और वहां पर जो बात खास तौर पे जेंडर बेस्ड, क्योंकि ऐसा मान लिया जाता है, सिर्फ मान लिया जाता है कि भाई औरतों औरत जो है वो फिजिकली कमजोर है इसलिए वो उतना काम नहीं कर पाएगी। लेकिन जैसे कि हमने लास्ट चैप्टर में भी पढ़ा कि ये सिर्फ मान लिया जाता है। भाई जैसे उसमें एक एग्जाम्पल दिया था कि भाई एक स्टूडेंट है, दो बच्चे हैं घर पे, और एक जो लड़की है एक लड़का है, लड़की बोल रही है कि मेरे मार्क्स भी तुमसे ज़्यादा आ रहे हैं, मैं घर में काम में भी जो है मम्मी को हेल्प करती हूँ, लेकिन फिर भी तुम्हें ज़्यादा इंटेलिजेंट, तुम्हें ज़्यादा वर्थ जो है वो माना जाता है। तो ये सोसाइटी में कुछ चीज़ें मान ली जाती हैं और वो जो मान ली जाती हैं ऐसा ज़रूरी नहीं है कि वो सही ही है। फिर दोस्तों इसके, इसके बाद अगर हम बात करें कि भाई, अ, यहाँ पर कुछ स्पेशल नीड्स की जो है रिकॉग्नाइजेशन जो है वो रखी जाएगी, Recognition of special needs. The third principle of justice which recognized for a society to take into a special needs of people while distributing reward and duties. तो भाई जो, जो, जो खास चीजों पर ध्यान रखा जाएगा, जैसे कि भाई जब भी समाज में कोई गवर्नमेंट स्कीम लेकर आए, कोई पॉलिसी लेकर आए, तो उसमें सोशल जस्टिस का जो खास तौर पे ध्यान जो है रखा जाना बड़ा महत्वपूर्ण है। But even non-discrimination between people and rewarding them proportionally to their effort might not be enough to ensure that people enjoy equality in their respect of their lives in society, nor that the society as a whole is just. The principle of taking account of the special need of people does not necessarily contradict the principle of equal treatment, so extend the principle of treating equals equally who are not equal in certain important respect could be treated differently. तो दोस्तों हम देखते हैं समाज में कि भाई काम के आधार पे ही नहीं, इसके अलावा जो है लोग जो हैं भाई आपका जो जहां से आप बिलोंग करते हैं, आप जो है किस तरह का आपका कलर है या किस तरह का आप काम कर रहे हैं, तो लोगों को डिफरेंस, डिफरेंशिएट करने के जो है आज सोसाइटी के पास बहुत सारे मेथड्स वेज आ चुके हैं। लेकिन ये समय समय पर जो है लोगों की एक धारणा बनी है। लेकिन अगर सामाजिक न्याय जो है दोस्तों लोगों तक जो है, और ये न्याय सिर्फ हम जुडिशरी की बात नहीं कर रहे, ये हम हर तरह के रिसोर्सेज के एलोकेशन की बात कर रहे हैं। भाई ऐसा नहीं है कि भाई मान लीजिए कि अगर कोई रेलवे लाइन के साथ कोई झुग्गी झुपड़ी है तो सरकार को उसके लिए भी सोचना पड़ेगा कि भाई उन लोगों को कैसे पक्के मकान और एक ऐसी जगह पर जहां पर सही से वो सांस ले सकें, उनको खाना मिल सके और उनको जो है सोसाइटी में आगे बढ़ने के वो मौके मिल पाएं जो लोग जो हैं ऑलरेडी जो अमीर लोग हैं, जो हम जिन्हें हम बोल देते हैं वाइट कॉलर जॉब्स हैं, डायमंड कॉलर जॉब्स हैं, जो उनको प्राप्त हो रहे हैं, तो वही मौके जो हैं ब्लू कॉलर जॉब या फिर जो है मैनुअल वर्क करने वालों को भी मिलने चाहिए। तो ये चीज़ दोस्तों यहाँ पर जिक्र जो है इस चीज़ का किया है। तो दोस्तों ये जो चैप्टर है, ठीक है, जो हम सोशल जस्टिस है, तो इसका एक ये जो हिस्सा है आज थोड़ा छोटा हिस्सा जो है हम करेंगे और अगला जो इसका हिस्सा है वो हम नेक्स्ट चैप्टर में हम देखेंगे। तो आज का ये जो सेशन है थोड़ा छोटा था, आई होप सो आपको अच्छा लगा होगा। और सेशन के बाद आपको क्या समझ आया और आप इससे क्या सोचते हैं, कोई प्रश्न अगर आपके दिमाग में जो है भाई ओरिजिन हो रहा है तो ज़रूर आप उसे comment बॉक्स में है ज़रूर लिख सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।